Hello everyone, hope you have a wonderful day. उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं exercise 1.1 sets class 11th। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसकी स्टेटमेंट है which of the following are sets, justify your answer. तो फॉलोइंग में कुछ हमारी स्टेटमेंट्स है, कुछ केसेस हैं, हमें ये बताना है इनमें से कौन से सेट्स हैं और कौन से सेट्स नहीं हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं सेट्स की डेफिनेशन क्या होती है। A set is a well defined collection of an object, collection of an objects. तो सेट्स क्या होता है? Well defined collection of objects होता है। मतलब कलेक्शन होना चाहिए ऑब्जेक्ट्स का और वो वेल डिफाइंड होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे जो मेन पॉइंट है वो है वेल डिफाइंड। वेल डिफाइंड का मतलब क्या है कि एक ऐसी डेफिनेशन जो सबके लिए सेम हो, ठीक है। अब ये मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप समझोगे इन क्वेश्चन से। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है क्या बोल रहा है, the collections of all the months. हमने कलेक्शन करना है, बनाना है मंथ्स का, जितने हमारे मंथ्स हैं, of year beginning with letter J, जिनका स्टार्टिंग लेटर जो लेटर जे से स्टार्ट होते हों, ठीक है। तो हमारे 12 मंथ होते हैं जनवरी से लेकर दिसंबर तक, उनमें से ऐसे कौन से मंथ हैं जिनका जो बिगिनिंग लेटर है, स्टार्टिंग लेटर है वो जे है। एक तो है जनवरी, एक है जून और लास्ट जुलाई। तो ये ओनली 3 मंथ है जिनका starting letter, beginning letter J है। और ये डेफिनेशन सबके लिए सेम ही होगी। अगर ये मैं कहूँ कि सिर्फ ये 3 मंथ है तो ये आप किसी और से भी पूछोगे या फिर आपके खुद के लिए इटसेल्फ ये जो डेफिनेशन सेम होगी, आपके लिए भी ओनली ये 3 मंथ ही होंगे जो जे से स्टार्ट होंगे, कोई एक्स्ट्रा कोई और मंथ नहीं होगा, क्योंकि जो मंथ है वो सबके लिए सेम होते हैं। तो ये हमारा सेट हो गया, ठीक है। आगे आपको चल जाएगा पता, अगर अभी आपको समझ नहीं आया है आप देखते जाएं। दूसरा जो हमारा क्वेश्चन है वो है, दूसरा पार्ट है the collections of 10 most talented writers of India. तो हमने कलेक्शन बनाना है 10 मोस्ट टैलेंटेड राइटर्स इंडिया के, ओके। तो ये जो 10 मोस्ट टैलेंटेड राइटर्स है ये आपके लिए कुछ और हो सकते हैं, मेरे लिए कुछ और हो सकते हैं। तो पर्सन टू पर्सन ये डेफिनेशन इसकी चेंज हो सकती है। मैं कहूँगा ये जो 10 राइटर्स हैं ये मेरी नज़र में काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हैं और आपकी नज़र में कुछ और हो सकते हैं, तो ये सेट नहीं है, नॉट अ सेट।
ठीक है, तो आई होप कि आपको अब समझ आया होगा कि सेट क्या होता है, कि जिनकी डेफिनेशन सबके लिए सेम हो, है ऐसे केस जिनकी डेफिनेशन सबके लिए सेम हो उसको हम क्या बोलते हैं, सेट। जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो क्या है, a team of 11 best cricket batsman in the world. तो हमने कलेक्शन करना है 11 बेस्ट क्रिकेट बैट्समैन का जो वर्ल्ड के हैं। वर्ल्ड में हमने बेस्ट क्रिकेट बैट्समैन सेलेक्ट करने हैं, उनका कलेक्शन बनाना है। तो इसकी डेफिनेशन मेरे लिए कुछ और हो सकती है, आपके लिए भी कुछ और हो सकती है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट पर्सन के लिए इसकी डेफ-, इसकी डेफिनेशन डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है। तो ये भी एक सेट नहीं है। सेट क्या होता है, वेल डिफाइंड, कि जो सबके लिए एक जैसा हो। जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है वो क्या है, the collections of all boys in your class. In your class, अब यहाँ पर एक पर्टिकुलर क्लास की बात की जा रही है कि आपकी अपनी क्लास की बात की जा रही है। आपके क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, अगर आपके क्लास में हम कलेक्शन करते हैं बॉयज़ का, अगर वो डेफिनेशन आपके लिए जैसी है तो वो आपके साथ जो आपका क्लासमेट है उसके लिए भी वही डेफिनेशन होगी। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, सेट है। उसके बाद फिफ्थ है हमारा question, the collections of all natural numbers less than hundred, less than hundred. तो यहाँ पर हमने कलेक्शन करना है नेचुरल नंबर्स का जो 100 से लेस हो। सबसे पहले नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं हम वो देखते हैं, जो नंबर 1 से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनिटी तक जाते हैं। लेकिन यहाँ, यहाँ पर हमने बात करनी है लेस देन 100, मतलब 99 तक। तो ये जो डेफिनेशन है कि दुनिया में कोई भी पर्सन से पूछ लें तो ये डेफिनेशन वो यही बताएगा कि नेचुरल नंबर्स लेस देन 100 एक से लेके 99 तक होते हैं, 99 या 99 तक होते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, ये भी हमारा सेट हो गया। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा ये 5 पार्ट्स में कि सेट्स और नॉन सेट क्या होते हैं, उसके जो रिमेनिंग पार्ट है उसको हम आगे करते हैं। सो स्टूडेंट, जो हमारा सिक्स्थ पार्ट है, a collections of novels written by the writer Munshi Premchand. तो हमने कलेक्शंस करना है नॉवेल्स का जो मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई है। तो इसकी डेफिनेशन भी सबके लिए सेम होगी, क्योंकि अगर मुंशी प्रेमचंद जी ने मान लो कि अगर 100 नॉवेल्स लिखी हैं तो अगर हम किसी से भी पूछेंगे तो सब ये बताएंगे कि उनकी जो नॉवेल्स ये 100 हैं और ये मुंशी प्रेमचंद, ए, मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई हैं। सो डैट ये हमारा क्या होगा, सेट। उसके बाद जो हमारा सेवन्थ पार्ट है, the collections of all even integers. तो इवन इंटीजर्स का हमने कलेक्शंस करना है। तो हमारे इंटीजर्स क्या होते हैं, पहली बात तो वो भी इवन इंटीजर्स, ठीक है, जैसे कि 2 4 6, 2 4 6, Eight, ten, minus two, minus four, minus six and so on. तो ये इवन इंटीजर्स का जो सेट्स है ये सबके लिए सेम होगा, इसकी डेफिनेशन सबके लिए सेम होगी। तो ये भी क्या है, सेट, क्योंकि इसमें हम ऑड नंबर इंक्लूड नहीं कर सकते। अगर मैं किसी एक पर्सन से पूछूं कि इवन इंटीजर्स कौन से होते हैं तो वो यही बताएगा, ठीक है। सो ऑन, ये इनफाइनाइट भी हो सकते हैं, ठीक है ना। और इसमें कोई भी जो ऑड इंटीजर है वो ऐड नहीं करेगा। अगर हमने बात करी इवन की तो सबके लिए जो डेफिनेशन सेम होगी। The collections of questions in this chapter, तो इस चैप्टर में सेट्स में अगर हम कलेक्शंस करें क्वेश्चंस का तो वो भी सबके लिए सेम होगा उसकी डेफिनेशन, ठीक है। तो वो भी क्या है, हमारा एक सेट है। लास्ट जो हमारा पार्ट है नाइन्थ, ये क्या है, एक collections of most dangerous animals in the world. तो हमने इस पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा खतरनाक एनिमल्स का कलेक्शंस करना है, तो इसकी डेफिनेशन भी सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट होगी। बिकॉज मैं कहूँगा कि ये मेरे, मेरे नज़रिए से मोस्ट डेंजरस एनिमल्स कुछ और हो सकते हैं, आपके नज़रिए से कुछ और हो सकते हैं, और ये पर्सन टू पर्सन ये चेंज होगा। तो ये क्या है, नॉट अ सेट। तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो कंप्लीट हुआ। अब हम आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। सो यस स्टूडेंट, जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, let A is equal to 1 2 3 4 5 6, insert the appropriate symbol epsilon और not epsilon in the blank spaces. तो हमने ब्लैंक स्पेसेस में एप्सिलॉन या फिर नॉट एप्सिलॉन जो साइन है वो पुट करना है, जो सिंबल है वो पुट करना है। यहाँ पर एप्सिलॉन का मीन क्या होता है, इसका मीन होता है बिलोंग्स टू, और नॉट एप्सिलॉन मतलब एप्सिलॉन डाल के ऊपर हमने एक लाइन डाल देनी है, इसका मतलब होता है नॉट बिलोंग्स। अब यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट पार्ट है फाइव डैश ए, तो ये बता रहा है कि फाइव ए से बिलोंग कर रहा है कि नहीं कर रहा। देखें जो हमारे पास ए सेट दिया हुआ है 1 2 3 4 5, 5 उसमें प्रेजेंट है, तो 5 ए से बिलोंग कर रहा है, तो यहाँ पर हम डालेंगे ये वाला साइन, ठीक है, एप्सिलॉन वाला बिलोंग्स टू। उसके बाद हमारे पास है एट डैश ए, अब यहाँ पर 8 प्रेजेंट है, यहाँ पर 1 से लेके 6 तक प्रेजेंट है, 8 प्रेजेंट नहीं है, तो 8 सेट ए से बिलोंग नहीं कर रहा, हम डालेंगे नॉट एप्सिलॉन, एप्सिलॉन डाल के ऊपर एक लाइन। उसके बाद ज़ीरो डैश ए, ज़ीरो यहाँ प्रेजेंट है नहीं है, तो नॉट बिलोंग्स टू।
उसके बाद है four dash A, four present है, है एप्साइलन। उसके बाद two dash A, two present है जी है एप्साइलन। उसके बाद ten dash A, ten present है यहाँ पर, नहीं है तो not epsilon. Okay, I hope कि आपको इतना समझ आ गया। स्टूडेंट, जो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, स्टेटमेंट है write the following set in roster form. तो हमें नीचे कुछ सेट बिल्डर फॉर्म में कुछ सेट्स गिवन है, इसको हमने रोस्टर फॉर्म में लिखना है। और मैंने इंट्रोडक्शन में आपको बताया था कि सेट बिल्डर फॉर्म क्या होती है और रोस्टर फॉर्म क्या होती है। तो जो हमारा फर्स्ट पार्ट है, A is a set is equal to x such that x is an integer and x greater than two minus three and less than two seven. तो इसका हम करते हैं सोल्यूशन। सबसे पहले हमें क्या बताया गया है फर्स्ट क्वेश्चन में, फर्स्ट पार्ट, थर्ड क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट में कि x क्या है हमारा इंटीजर और x क्या है माइनस थ्री से ग्रेटर है और सेवन से लेस है। तो इसको हम डिनोट करते हैं नंबर लाइन के ऊपर। Zero, minus one, minus two, minus three, one, two, three, four, five, six, seven. अब गिवन इन्फॉर्मेशन के अनुसार हम क्या करेंगे कि जो हमारा सेट है वो माइनस थ्री से ग्रेटर है, तो माइनस थ्री से ग्रेटर क्या होता है, इस डायरेक्शन में राइट हैंड साइड, और सेवन से लेस है मतलब in a left hand side direction में। तो माइनस थ्री से जो ग्रेटर है वो होगा माइनस टू से स्टार्ट होगा और इस तरफ जाएगा, ठीक है, और सेवन से लेस होगा वो क्या होगा, सिक्स से स्टार्ट होगा और इस तरफ जाएगा। तो हमारे पास कौन कौन से नंबर आ गए, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six. तो ये हमारा सेट बन गया in a roster form, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six. अब जो हमारा सेकंड पार्ट है, स्टेटमेंट है b is equal to x such that x is a natural number less than six. X क्या है हमारा नेचुरल नंबर और छः से लेस है। सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, जो नंबर वन से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनिटी तक जाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो हमें कंडीशन है उसमें बताया गया है कि जो नेचुरल नंबर्स है वो छः से लेस है, सिक्स से लेस है। तो सिक्स से लेस नेचुरल नंबर कौन कौन से होंगे हम लिख देते हैं यहाँ पर one, two, three, four, five. Okay, ये हो गया। उसके बाद जो हमारा थर्ड पार्ट है वो क्या है, c is equal to x such that x is a two digit natural number such that the sum of its digit is eight. X क्या है, two digit natural number. Okay, natural number है मतलब वन से जीरो, ए, ओनली जीरो इंक्लूड नहीं होगा, बाकी सारे नंबर इंक्लूड होंगे, जीरो को छोड़ देना है हमने। ओके, A two digit natural number, और ये है टू डिजिट नंबर, जैसे कि सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, ये सब क्या होते हैं? टू डिजिट नंबर, मतलब हमारे टेंथ से स्टार्ट होते हैं और नाइन्टी नाइन तक ये हमारे हैं टू डिजिट नंबर। तो यहाँ पता है कि x क्या है, two digit number such that the sum of its digit is eight, और इनका सम हमारा एट होना चाहिए। तो ऐसे कौन से नंबर हैं जिनका सम एट होगा और वो टू डिजिट नंबर है? एक तो है वन और सेवन। वन सेवन क्या होते हैं, अगर इसको हम ऐड करेंगे तो एट बनता है, अगर हम सेवन वन को ऐड कर देते हैं तो भी एट बनता है। तो हमारे यहाँ पर आ गया, एक तो आ गया सतारह, एक तो आ गया हमारे पास सतारह और एक आ गया इकहत्तर। उसके बाद टू सिक्स एट और six two, six plus two is also eight, तो यहाँ पर आ गया हमारा छब्बीस और सिक्सटी टू। उसके बाद हमारा जो नंबर है three plus five is equal to eight and five plus three is equal to also eight. तो यहाँ पर हमारा नंबर आ गया, मैं यहाँ लिख देता हूँ नीचे फिफ्टी थ्री और थर्टी फाइव। उसके बाद four plus four is equal to eight, forty four. तो ये हमारा ये सेट है, इसको मैं थोड़ा यहाँ पर लिख देता हूँ कि अगर इनको हम ऐड करते हैं तो हमारा एट बनता है थर्टी फाइव, फिफ्टी थ्री और फोर्टी फोर। तो ये हमारे एलिमेंट्स है, ये हमारे नंबर है जिनको हम ऐड करेंगे, वो ये टू डिजिट नंबर है जिनको हम ऐड करेंगे तो हमारा जो सम है वो एट बनता है। इनके अलावा और कोई नंबर नहीं है कि जिनका सम एट बनता है और वो टू डिजिट नंबर है। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं हमारे रिमेनिंग पार्ट। फोर्थ पार्ट है t is equal to x such that x is a prime number which is divisor of sixty. तो सबसे पहले हम देखते हैं प्राइम नंबर क्या होते हैं। मैं समझाता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं प्राइम नंबर्स क्या होते हैं। एक को छोड़ के ऐसे नंबर जो वन पे और खुद पे डिवाइड होते हो, two, three, five, seven, eleven, thirteen, seventeen, nineteen, twenty three. तो ये हमारे हो गए प्राइम नंबर। ओके, हम और भी ले सकते हैं आगे, ठीक है, जैसे कि ट्वेंटी नाइन एंड सो ऑन। अब यहाँ पर हमने क्या देखना है कि ऐसे प्राइम नंबर जो सिक्सटी को डिवाइड करते हो, उसके डिवाइज़र हो। ओके, तो ऐसे कौन कौन से प्राइम नंबर है जो सिक्सटी को डिवाइड करते हैं, तो वो प्राइम नंबर है only two, three and five. Check कर लो, टू थ्री फाइव ऐसे तीन प्राइम नंबर हैं जो सिक्सटी को डिवाइड करते हैं, उसके डिवाइज़र हैं और बाकी के नहीं करते। उसके बाद हमारे पास है, इसको हम करते हैं फोर्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट है हमारा E the set of all letters in the word trigonometry. तो इसका हमने बनाना है roster form. E is equal to हम बनाएंगे ट्रिग्नोमेट्री, मतलब ये लेटर जो उसके ट्रिग्नोमेट्री जो हमारा ये है वर्ड है, इसके जो लेटर्स हैं इनको हमने रोस्टर फॉर्म में लिखना है। तो लिखेंगे टी आर आई। और मैंने क्या बताया था इंट्रोडक्शन में कि कोई भी वर्ड दो बार रिपीट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है ओ ओ, तो ओ को हम लिखेंगे एक बार। T R I G O N. अब ओ यहाँ दोबारा रिपीट हो रहा है, इसको हम नहीं लिखेंगे, इसको हमने स्किप कर दिया। एम एम ई टी यहाँ पर रिपीट हो चुका है तो टी नहीं लिखेंगे दोबारा। आर वाई, एक बार चेक कर लेते हैं, T R I G O N M E R Y, ये हमारा हो गया ट्रिग्नोमेट्री को हमने लिखे रोस्टर फॉर्म में। सिक्स्थ है हमारा बेटर, इसको लिखेंगे बेटर को रोस्टर फॉर्म में। बी ई डबल टी है, टी टी है तो एक बार लिखेंगे टी ओनली, टी ई दोबारा रिपीट हो रहा है, स्किप कर देंगे, आर, ये बन गया बटर, बटर, ठीक है, बटर बन गया। सो हमारे हो गया यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन। अब हम करते हैं फोर्थ क्वेश्चन। स्टूडेंट्स, जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है उसकी स्टेटमेंट है write the following sets into set builder form. तो हमें फॉलोइंग में रोस्टर फॉर्म गिवन है, हमने इनको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। ओके, इसका हम करते हैं सॉल्यूशन। जो हमारे फोर्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है उसके जो एलिमेंट्स है सेट के थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व। सबसे पहले हमने लेट करना है, जो हमारा फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं, हमने इसको एक सेट मान लेना है A. Let A is a set and it is equal to three six nine twelve. Okay, हमने इसको जो हमें गिवन सेट है इसको हमने एक नाम दे दिया सेट ए। इसके बाद हमने इसके जो एलिमेंट्स हैं इसको ध्यान से देखना है, गौर से देखना है और ये हमें पता चलाना है कि इससे हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है। हमारा जो फर्स्ट एलिमेंट है वो है थ्री, सेकंड जो एलिमेंट है सिक्स, थर्ड नाइन एंड फोर्थ है हमारा ट्वेल्व। तो अगर हम स्टूडेंट यहाँ पर अगर हम करते हैं थ्री वन दी थ्री, थ्री टू दी सिक्स एंड थ्री थ्री दी nine and three four the twelve. तो इस इंफॉर्मेशन से हम इसकी बनाएंगे सेट बिल्डर फॉर्म, और जब हम इसकी सेट बिल्डर फॉर्म बनाएंगे तो हम क्या लिखेंगे, A is equal to x such that x actually हमारा है क्या, x क्या है, थ्री तो हमारा समय चल रहा है और यहाँ पर वन टू थ्री फोर चेंज हो रहा है। हम लिखेंगे x is equal to three small n, और यहाँ पर ये स्मॉल एन एक्चुअली है क्या, स्मॉल एन हमारा है नेचुरल नंबर, क्योंकि हमें पता है कि जो हमारा नेचुरल नंबर होता है वो वन से स्टार्ट होता है और इन्फिनिटी तक जाता है। यहाँ तो हमने लिख दिया नेचुरल नंबर, लेकिन ये इन्फिनिटी तो हमने नहीं लिखना क्योंकि यहाँ पर नेचुरल नंबर जो यूज़ हो रहे हैं वो वन से लेके फोर तक यूज़ हो रहे हैं। तो इसके बारे में हम यहाँ पर इंफॉर्मेशन भी लिखेंगे, इसको हम रब कर देते हैं। और हमारे जो नेचुरल नंबर थे वो कहाँ तक यूज़ हो रहे हैं, जब हमने वन यूज़ किया तो हमारा थ्री आया, और अगर हमने जब टू यूज़ किया तो हमारा सिक्स आया, अगर हमने थ्री यूज़ किया तो हमारा नाइन आया, और अगर हमने फोर यूज़ किया तो हमारा आया ट्वेल्व। तो यहाँ पर जो हमारे पास नेचुरल नंबर लिखेंगे वेयर जो ये स्मॉल एन है इसकी लिमिट क्या है, greater than and equal to one, one से वन के इक्वल है और उससे ग्रेटर है, और less than and equal to four, four के इक्वल है और उससे लेस है। ठीक है, वन के इक्वल है और उससे ग्रेटर है, फोर के इक्वल है और उससे लेस है। तो आई होप कि आपको जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं second question, I am sorry second part. जो हमारा सेकंड पार्ट है स्टूडेंट वो क्या कहना चाह रहा है, सबसे पहले हम लिखते हैं लेट, इसको हम मान लेते हैं सेट बी। ओके, तो थोड़ा हमारा इजी हो जाता है। Two four eight sixteen thirty two. सबसे पहले हमने क्या किया, इसको सेट बी मान लिया, सेट सी भी मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। ओके, उसके बाद हमने इसके एलिमेंट्स को गौर से देखना है और देखना है कि इससे हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है। तो ये देखें, अगर, अगर मैं टू पावर वन करूं तो मुझे मिलता है इसका फर्स्ट एलिमेंट, अगर मैं टू की पावर टू करूं तो मुझे मिलता है इसका सेकंड एलिमेंट फोर, अगर मैं टू की पावर थ्री करूं तो मुझे मिलता है इसका थर्ड एलिमेंट एट, अगर मैं टू की पावर फोर करूं तो मुझे मिलता है इसका फोर्थ एलिमेंट सिक्सटीन, और अगर मैं टू की पावर फाइव करूं तो मुझे मिलता है थर्टी टू। तो इसका मतलब क्या है, हमें इससे जो सेट बिल्डर फॉर्म में इससे सेट बनाना है, इस इंफॉर्मेशन से सेट बनाना है जो हमें ये इंफॉर्मेशन है, ठीक है, राइट हैंड साइड में, इक्वल के राइट हैंड साइड में। सो स्टूडेंट हम लिखेंगे b is equal to x Such that x actually किसके इक्वल है, x is equal to two power n, और यहाँ पर n क्या है हमारा, n जो हमारा यूज़ हो रहा है वो वन से लेके फाइव तक यूज़ हो रहा है, और ये किस कैटेगरी के नंबर है, ये है natural number, n belongs to natural number. और ये नेचुरल नंबर तो है, इसकी लिमिट क्या है कि n को हमने कहाँ से लेते, कहाँ से लेके कहाँ तक पुट करना है कि हमें ये एलिमेंट मिल जाएंगे। तो n की जो लिमिट है स्टूडेंट वो है greater than and equal to one and less than and equal to five, ठीक है। तो वन के इक्वल और वन से जो ग्रेटर है, फाइव के इक्वल और फाइव से जो लेस है। तो ये हमारा हो गया सेकंड पार्ट। अब इसको हम रेज करते हैं और हम करते हैं थर्ड पार्ट स्टूडेंट। तो जो हमारा थर्ड पार्ट है, लास्ट पार्ट है, उसके बाद जो मैंने यहाँ थ्री क्वेश्चंस लिखे हैं, इसका लास्ट पार्ट है। तो इसको सबसे पहले हम करेंगे लेट सी, इसको हमने सी सेट मान लिया। क्या एलिमेंट है, five, twenty five, one twenty five and six twenty five, I mean six hundred twenty five. तो सबसे पहले हमने इसके एलिमेंट्स को देखना है, इससे हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है। अगर हम फाइव की पावर वन करते हैं तो हमें मिलता है फाइव, अगर हम फाइव की पावर टू करते हैं तो हमें मिलता है ट्वेंटी फाइव, अगर हम फाइव की पावर थ्री करते हैं तो हमें मिलता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो इसका थर्ड एलिमेंट है। अगर हम फाइव की पावर फोर करते हैं तो हमें मिलता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो सिमिलरली हमने क्या लिखना है, C is equal to x such that x किसके इक्वल है, five power n where n belongs to natural number. और यहाँ पर जो हमारा स्मॉल एन है इसकी लिमिट क्या है, इसकी लिमिट है greater than, greater than and equal to one and less than and equal to four, क्योंकि ये फोर तक गया है, फाइव पावर फोर है तो हमारा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव बन रहा है। आई होप कि आपको ये थ्री पार्ट समझ आगे होंगे। अब हम करते हैं बाकी के जो रिमेनिंग पार्ट है। स्टूडेंट्स जो हमारा फोर्थ पार्ट है इसका हम करते हैं सॉल्यूशन। सबसे पहले हमने इसको लेट करना है, एक सेट हम मान लेते हैं, let set D is equal to two four six and so on, और इसके जो एलिमेंट्स हैं इसको हमने ध्यान से देखना है। तो इससे हमें क्या चल रहा है पता, मैं डायरेक्टली यहाँ लिख देता हूँ D is equal to x such that x is an even natural number, x is an even natural number, क्योंकि जो इसके अंदर एलिमेंट है वो ओनली इवन जो हमारे नंबर है ओनली वो एलिमेंट्स हैं। और इसके अलावा हमने नेचुरल नंबर्स क्यों लिखा है, क्योंकि जो नेचुरल नंबर्स होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनिटी तक जाते हैं। ओके, लेकिन यहाँ पर जो हमारे एलिमेंट्स लिए गए हैं वो टू फोर सिक्स लिए गए हैं, तो ये हम लिख सकते हैं कि x is an even natural number. एक तो हम ऐसे लिख सकते हैं और दूसरे तरीके से हम लिख सकते हैं इसका सेट बिल्डर फॉर्म डिफरेंट तरीके से हम बना सकते हैं। जैसे अगर हम करें two power one is equal to two, Two power two is equal to four, two power three is equal to six, और ये चलता जाएगा सो ऑन। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये भी हमारा आंसर ठीक है, हम ये भी लिखेंगे तो हमारा गलत नहीं होगा। या फिर हम लिख सकते हैं d is equal to x such that x is equal to two power n और where n belongs to natural number, that's it. तो हमारा यहाँ तक हो गया। अब मैंने यहाँ पर n की लिमिट्स नहीं लिखी, क्यों नहीं लिखी, क्योंकि ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, ठीक है, हमें नहीं पता ये इन्फिनिटी तक है, तो हम n की जो लिमिट्स है नहीं लिखेंगे। जो पिछले हमारे केसेस थे उसमें हमें n की लिमिट्स बताई गई थी, क्योंकि उसमें ओनली किसी के अंदर चार एलिमेंट्स थे, किसी के अंदर पांच एलिमेंट्स थे, तो हमने n की लिमिट्स लिखी थी कि n greater than equal to one, n less than equal to five या फोर, जो भी कुछ था। लेकिन यहाँ पर हमारे पास n वन से स्टार्ट है, क्योंकि जो हमारे नेचुरल नंबर्स होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं, तो यहाँ पर जो n है वो वन से स्टार्ट है, लेकिन उसका जो एंडिंग पॉइंट है हमें नहीं बताया गया, मतलब इन्फिनिटी तक है, तो इसलिए हम लिख सकते हैं कि n belongs to natural number. Okay student, हमारा ये हो गया फोर्थ पार्ट। अब जो हमारा फिफ्थ पार्ट है उसको हम करेंगे let set E is equal to one four nine so on hundred. अब इसको हमने देख के, इसके जो एलिमेंट्स हैं इनको देख के हमने अपने माइंड के अंदर एक इंफॉर्मेशन सेट करनी है। तो ये क्या बन जाएगा, देखिए अगर हम वन का स्क्वायर करते हैं तो हमारा बनता है वन, अगर हम टू का स्क्वायर करते हैं तो हमारा बनता है फोर, अगर हम थ्री का स्क्वायर करते हैं तो हमारा बनता है नाइन, अगर हम फोर का स्क्वायर करते हैं तो हमारा बनता है सिक्सटीन, अगर हम फाइव का स्क्वायर करते हैं तो हमारा बनता है ट्वेंटी फाइव एंड सो ऑन। अगर हम टेन का स्क्वायर करते हैं तो हमारा बनता है हंड्रेड। तो जो भी हमारे एलिमेंट्स हैं इस सेट के अंदर वो सारे आ गए हैं। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है इक्वल के राइट हैंड साइड में, इसको हमने ध्यान से देखना है और इसके अकॉर्डिंग हमने सेट बिल्डर फॉर्म को लिखना है। E is equal to x such that x is equal to क्या होगा, एन स्क्वायर, ठीक है, और एन हमारा क्या है, नेचुरल नंबर, और इसकी लिमिट्स के यहाँ पर लिमिट्स गिवन है हमें, क्योंकि लास्ट जो एलिमेंट है वो हंड्रेड है, इसमें इन्फिनिटी नहीं है। तो वेयर एन कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, वन से, तो greater than equal to one and less than and equal to ten. Okay student, I hope कि आपको इतना समझ आ गया होगा। और ये था हमारा लास्ट पार्ट, ये हमारा फोर्थ क्वेश्चन का। उसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पर लिखा था x is an even natural number, और यहाँ पर मैंने एस क्यों नहीं पाया, नंबर्स क्यों नहीं लिखा, तो मैं आपको बताता हूँ ये मैंने नंबर्स क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पर जो एक्स है ना हमारा, यहाँ जो हमारा x है वो जितने भी नंबर्स हैं टू फोर सिक्स एट इन्फिनिटी तक सबको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो x ओनली एक एलिमेंट है और एक एलिमेंट से हम सारे एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। X कोई इनफाइनाइट नंबर्स नहीं है, x एक एलिमेंट है, लेकिन ये जो एलिमेंट है सब इसके अंडर आते हैं। लेकिन x क्या है ओनली वन एलिमेंट, और वन एलिमेंट के लिए हम ओनली नंबर यूज़ करेंगे, हम नंबर्स नहीं यूज़ करेंगे। इसलिए मैं लिखा x is an even natural number, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन कई बार हम सेट बनाते हैं सेट बिल्डर फॉर्म, तो कई बार यहाँ पर हम नंबर्स लिख देते हैं और कई बच्चों की कन्फ्यूजन होती है, तो इसलिए मैंने ये बताया। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। अब हम करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। स्टूडेंट्स, जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है list all the elements of the following sets. तो हमें यहाँ पर सेट बिल्डर फॉर्म गिवन है, इसको हमने रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले हम करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का, फिफ्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। क्या ये क्या है? Is a set and it is equal to x such that x is an odd natural number. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं, जो वन से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनिटी तक जाते हैं। ओके, ये हमारे हो गए नेचुरल नंबर। इसके बाद इसने बात कही है और नेचुरल नंबर। और नेचुरल नंबर कौन से होते हैं? जो टू के टेबल पे डिवाइड नहीं हो सकते, जैसे कि one, three, five, seven, nine and so on. तो इसको हम कैसे लिखेंगे? In roster form is a set is equal to one, three, five, seven, nine and three dots, मतलब कि इनफाइनाइट। ओके, ये हमारा हो गया फर्स्ट पार्ट। जो हमारा सेकंड पार्ट है, ये क्या बोल रहा है? B is equal to x such that x is an integer और x जो लिमिट है वो क्या है? Greater than to minus one upon two and less than two nine upon two. सबसे पहले इन्होंने बताया कि x क्या है इंटीजर, तो हमें इंटीजर पता होना चाहिए कौन से होते हैं। ये रही हमारी नंबर लाइन, तो इस पर हम डिनोट करेंगे इंटीजर, जैसे कि ज़ीरो, वन, टू, थ्री, इन्फिनिटी तक। ओके, इसके अलावा negative integers minus one, minus two, minus three, minus infinity तक। ओके, ये हमारे हो गए पॉजिटिव इंटीजर्स और ये हमारे हो गए नेगेटिव इंटीजर्स। अब ये क्या बोलना चाह रहा है कि हमने x तो हमारा इंटीजर है, लेकिन x की लिमिट क्या है? माइनस वन अपॉइंट टू से ग्रेटर होने चाहिए और नाइन अपॉइंट टू से लेस होने चाहिए। सबसे पहले हम देखते हैं कि माइनस वन अपॉइंट टू किसके इक्वल होता है। इसकी वैल्यू होती है माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव। ओके, इसके बाद हम देखते हैं नाइन अपॉइंट टू की वैल्यू क्या होती है। इसकी वैल्यू होती है two four the eight and two five the ten, four point five. अब माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव और 4.5 के बिटवीन हमारे जो इंटीजर्स हैं उनको हमने सेलेक्ट करना है। मतलब हमारे जो इंटीजर्स हैं जो आएंगे सेट के अंदर वो माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव से बड़े हों, मतलब ग्रेटर हों, और 4.5 से लेस हो। तो माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव कहाँ एग्जिस्ट करेगा? यहाँ पर ये रहा माइनस वन और माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव एग्जिस्ट करेगा माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, ये हमारा हो गया माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, ओके। उसके बाद, उसके बाद 4.5, यहाँ पर 4 कर लेते हैं और यहाँ थोड़ा और बढ़ा लेते हैं हम, यहाँ पर 4.5 एग्जिस्ट करेगा फोर, ए, फोर और 5 के बिटवीन, यह, यह हमारा हो गया 4.5। अब माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव और फोर, ए, और 4.5 के बिटवीन जो हमारे इंटीजर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, हम उसको वो, हम वो लिखते हैं। एक तो हमारा 0 है, देखें इससे अगर हम जाएं राइट हैंड साइड में तो हमारा 0 आता है, लिखेंगे 0। उसके बाद 1 2 3 और कहाँ तक है 4 तक, ओके, क्योंकि 4.5 से लेस जो हमारे इंटीजर्स होते हैं वो पॉइंटों में नहीं होते, ठीक है ना। तो इसलिए हम क्या लेंगे 0 1 2 3 4। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। उसके बाद हम करते हैं थर्ड पार्ट। अब थर्ड पार्ट हमारा क्या है कि c is equal to x such that x is an integer and x square less than and equal to 4। अब हमारा जो x यहाँ पर दोबारा इंटीजर आ गया है, लेकिन x की जो वैल्यू है, जो x स्क्वायर है, वो कितना होना चाहिए, लेस देन इक्वल टू 4। अगर हम यहाँ पर करें माइनस थ्री का स्क्वायर तो वो कितना आता है 9। अगर हम करें माइनस टू का स्क्वायर तो हमारा बनता है 4। अगर हम करें माइनस वन का स्क्वायर तो हमारा बनता है 1। अगर हम करें 0 का स्क्वायर तो हमारा बनता है 0। अगर हम करें 1 का स्क्वायर तो हमारा बनता है 1। अगर करें 2 का स्क्वायर तो हमारा बनता है 4। अगर हम करें 3 का स्क्वायर तो हमारा बनता है 9। अब देखें ध्यान से, x हमारा क्या है, इंटीजर है और x स्क्वायर 4 के इक्वल है और उससे लेस, ठीक है। x का स्क्वायर जो मतलब ये x क्या है, जो हमारे एलिमेंट्स आएंगे इसके अंदर वो क्या है, 4 के इक्वल है, तो जो स्क्वायर है वो 4 के इक्वल है और उससे लेस है। तो अगर यहाँ पर हम ये तो हमारे सारे इंटीजर्स हैं, अगर हम उसका स्क्वायर करते हैं, जैसे हमने माइनस थ्री का स्क्वायर किया तो वो बनता है 9, ये 4 से ग्रेटर है, ठीक है। तो और यहाँ पर जो कंडीशन है वो क्या है, इक्वल होना चाहिए फिर लेस होना चाहिए, तो ये नहीं आएगा। उसके बाद यहाँ पर है माइनस टू का स्क्वायर, तो यहाँ पर ये 4 के इक्वल है, ये भी आ जाएगा, हम लिखेंगे माइनस टू। उसके बाद माइनस वन का स्क्वायर 1, ये 4 से लेस है, ये भी आएगा, लिखते हैं माइनस। उसके बाद ज़ीरो का स्क्वायर क्या होता है? ज़ीरो, और ये फोर से लेस है, ठीक है, फोर के इक्वल या फोर से लेस होना चाहिए, ये भी आएगा, हमारा आ गया ज़ीरो। उसके बाद वन का स्क्वायर क्या होता है? वन, और ये फोर से लेस है, तो ये भी आ जाएगा वन। उसके बाद टू का स्क्वायर क्या होता है? फोर, और ये फोर के इक्वल है, तो ये भी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद है थ्री का स्क्वायर, और ये क्या है? नाइन, और ये फोर से ग्रेटर है, मतलब ये नहीं आएगा। ओनली यही एलिमेंट्स हैं माइनस टू से लेके टू तक जो इनका स्क्वायर फोर के इक्वल या उससे लेस आएगा। तो हमारे जो रिक्वायर्ड एलिमेंट्स आएंगे वो आएंगे minus two, minus one, zero, one, two. तो यही हमारा सी सेट में हमारे रोस्टर फॉर्म एलिमेंट्स आएंगे। तो आई होप कि आपको ये जो थ्री पार्ट थे फिफ्थ क्वेश्चन के समझ आ गए होंगे, और जो बाकी के रिमेनिंग पार्ट है हम आगे वीडियो में करते हैं। स्टूडेंट्स, जो हमारा फोर्थ पार्ट है, set D is equal to X such that X is the letter in the word loyal. तो हमने ये हमारी सेट बिल्डर फॉर्म है, इसको हमने रोस्टर फॉर्म में लिखना है। तो फोर्थ पार्ट डी, मैंने क्या बताया था कि अगर हम किसी वर्ड को रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे तो जो हमारे लेटर हैं वो रिपीट नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। जैसे कि मैंने पीछे एक लिखा था S C H double O L school, तो अगर इसको हम रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे तो क्या बनेगा? एस सी एच, यहाँ पर ओ दो बारी है, तो इसको लिखेंगे सिर्फ एक बार ओ एल। तो यहाँ पर भी सिमिलरली एल दो बारी आ रहा है, ठीक है ना। तो इसको लिखेंगे सिर्फ हम वन टाइम एल ओ। तो कोई वर्ड है उसके लेटर को हम कोमा डाल के लिखेंगे एल ओ वाई ए। अब ये एल ये एक बार यहाँ पर आ गया, उसको दोबारा नहीं लिखेंगे, क्या बन जाएगा? लोआ, ओके, लोया लोआ कुछ बन जाएगा, ओके। तो जैसे आपकी प्रोनाउंसिएशन है, इसको हम डी लगा लेते हैं यहाँ पर सही तरह, डी। ये हमारा हो गया फोर्थ पार्ट। उसके बाद है फिफ्थ पार्ट ई। ई हमारा क्या है? X such that X is a month of year not having thirty one days. तो हमने मंथ लिखने हैं जिनमें इकतीस डेज नहीं होते, ठीक है, इकतीस दिन नहीं होते। तो कौन कौन से मंथ हैं हमारे? एक तो हो गया फेब्रुअरी, स्पेलिंग ठीक है, R U A R Y F E B R U R, ठीक है, फेब्रुअरी हो गया, अप्रैल हो गया, दो मिनट मैं थोड़ा देख लेता हूँ कौन कौन से मंथ थे, जून, सितंबर।
and at last November. तो स्टूडेंट हमारे यही मंथ हैं जिनमें या तो 28 दिन होते हैं, ये ओनली 28 दिन वाला है, अट्ठाईस से उनतीस दिन होते हैं इसके अंदर फरवरी के अंदर, और बाकी जितने भी हमारे मंथ हैं इसमें 30 डेज़ होते हैं, थर्टी थर्टी डेज़ होते हैं, और इसके अलावा जो हमारे मंथ है उसमें 31 डेज़ होते हैं। ओके, तो ये हमने लिख दिया फरवरी, अप्रैल, जून, सितंबर और नवंबर। तो हम रेज कर देते हैं, ये नहीं लिखना आपने, ओनली आपने मंथ लिखने हैं, ठीक है ना। तो इसको हमने रेज कर दिया। अब हम लास्ट करते हैं six part, X such that X is a consonant in the English alphabet which precedes K. K से पहले हमने इंग्लिश अल्फ़ाबेट के जो कॉन्सोनेंट हैं वो लिखने हैं। कॉन्सोनेंट क्या होते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे वोवल्स क्या होते हैं, जैसे कि ए, ई, आई, ओ, यू, ये हमारे 5 वोवल्स हैं इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट। इनके अलावा जितने भी हमारे लेटर्स हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट में वो हमारे क्या है, कॉन्सोनेंट कहलाते हैं वो। तो यहाँ पर है एफ सेट है, तो यहाँ पर जो हमने कॉन्सोनेंट लिखने भी हैं वो के से पहले पहले लिखने हैं, जैसे कि, जैसे कि हमारे हो जाएंगे ए तो हमारा वोवेल है तो बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, उसके बाद ई, ई भी हमारा क्या है, वोवेल है तो ई नहीं लेंगे, E F G H I J, J, तो इसके बाद आता है के, लिखने के से पहले वाले, के से पहले हमारे जो कॉन्सोनेंट है वो यही है, ठीक है, B C D F G H I J. तो स्टूडेंट ये हमारा सिक्स पार्ट भी हो गया। स्टूडेंट आई होप कि आपको ये फिफ्थ क्वेश्चन समझ आ गया होगा। हम करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन। स्टूडेंट हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है match roster form with set builder form. ये हमारी रोस्टर फॉर्म है, इसको हमने मैच करना है सेट बिल्डर फॉर्म के साथ। जो हमारा फर्स्ट पार्ट है वो क्या है, 1 2 3 6। इसमें से देखना है कि इससे रिलेट क्या हो रही है, कौन सी इंफॉर्मेशन इससे मैच कर रही है। देखें यहाँ पर क्या है, X is a prime number and a divisor of 6, X is an odd natural number and less than 10, X such that X is a natural number and divisor of 6। अब देखिए यहाँ पर 1 2 3 6, ये हमारा क्या है, ये इससे मैच कर सकता है। क्यों? क्योंकि ये नेचुरल नंबर है, क्योंकि नेचुरल नंबर 1 से स्टार्ट होते हैं, हमको पता है, और डिवाइजर ऑफ 6, और मतलब 6 के साथ ये डिवाइड हो सकते हैं। ओके, मतलब ठीक है ना, जैसे अब 1 भी 6 के साथ डिवाइड हो सकता है, 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है, और 6 के साथ 6 भी डिवाइड हो सकता है इटसेल्फ। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया, इसके साथ मैच कर रहा है।
हम यहाँ पर ऐसे बात देते हैं। उसके बाद है टू थ्री। अब ये टू थ्री क्या एक्चुअली प्राइम नंबर, इसको ध्यान देखें तो ये क्या हमारे प्राइम नंबर होते हैं। मैंने प्राइम नंबर क्या बताए थे कि जो वन पे या फिर इटसेल्फ खुद पर डिवाइड होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर, ठीक है। अब यहाँ पर ये हमारे क्या प्राइम नंबर, और इससे रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन है कि x is a prime number यहाँ पर हो गया ना, and a divisor of six, मतलब ये सिक्स को डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पर टू और थ्री सिक्स को डिवाइड करते हैं, तो इससे ही ये मैच कर रहा है, ठीक है ना। टू से ए मैच कर रहा है, वन से सी मैच कर रहा है। उसके बाद है मैथमेटिक्स, एम ए मैथ ए, ये एक्चुअली मैथमेटिक्स नहीं, मैथेस, मैथिक्स, मैथिक्स, मैथिक्स लिखा हुआ है, और इसको डायरेक्टली पता है कि ये अभी क्या बनेगा, X is the letter of the word mathematics. अगर रोज, अगर हमें सेट बिल्डर फॉर्म में ये गिवन इन्फॉर्मेशन, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे क्योंकि हमें पता है कि एम ए, हम जब रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं तो कोई वर्ड हमारा रिपीट नहीं होता, ठीक है ना, कोई जो हमारा लेटर रिपीट नहीं होता। तो एम तो हमारा एक एम हो गया, ए हो गया, टी हो गया, एच हो गया, ई हो गया। अब एम दोबारा रिपीट हो रहा है, हमने नहीं लिखा हो कि एम यहाँ पर लिख, हम लिख चुके हैं। ए भी दोबारा रिपीट हो रहा है, हमने नहीं लिखा क्योंकि ए भी हम लिख चुके हैं। उसके बाद टी, टी भी यहाँ पर रिपीट हो रहा है तो इसको हमने नहीं लिखा क्योंकि इसको हम लिख, लिख चुके हैं। आई हम लिख लेंगे, सी लिख लेंगे और एस लिखेंगे। तो मतलब ये जो थर्ड जो हमारा पार्ट है ये डी से मैच कर रहा है, ओके। उसके बाद वन थ्री फाइव सेवन नाइन, अब ये जो हमारा लास्ट जो बचा है x is an odd natural number less than ten, तो ये हमें पता है कि नेचुरल नंबर जो वन से स्टार्ट होते हैं और ये ओड है। देखें one three five seven nine, ये टू के टेबल पे मतलब टू से डिवाइड नहीं हो सकते, तो और ये टेन से लेस है क्योंकि वन से नाइन तक के टेन से लेस है, तो ये इसके साथ मैच कर रहा है। ओके स्टूडेंट, तो स्टूडेंट हमारा जो सिक्स क्वेश्चन है वो भी हो गया। सो आई होप कि आपको ये exercise 1.1 कंप्लीट समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम हो इस exercise से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट कर सकते हो या फिर आप हमें INSTAGRAM पे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो। INSTAGRAM आईडी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।